Hello friends, good evening. आज हमारी ये 1000 क्वेश्चंस की जीके सीरीज़ की क्लास नंबर रहेगी एट। पहले वाली सात क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी HP TET medical, non medical, arts, JBT, Shastri, LT, Urdu सभी प्रकार के टेट के लिए। 141 सना मारिन किस देश की प्रधानमंत्री है? सही आंसर ए फिनलैंड। 142 भारतमाला भारत सरकार के किस मंत्रालय की महत्वपूर्ण परियोजना है? सही आंसर सी सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय। तो भारतमाला परियोजना के तहत सड़कों को बनाया जाता है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बता देती हूँ मैं आपको, अगर सागरमाला परियोजना के तहत पूछा जाए कि क्या बनाया जाता है तो सागरमाला परियोजना के द्वारा जो है वो बंदरगाहों को बनाया जाता है। एक और क्वेश्चन क्लियर हो गया आपका यहाँ से। 143 सी ए ए क्या है? सही answer B citizen amendment act. 144 अंग्रेजी सरकार ने शिमला को भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी कब घोषित किया? सही आंसर ए 1864 में। 145 प्रसिद्ध पर्यटन स्थल माउंट आबू किस राज्य में है? तो ये जो प्रसिद्ध पर्यटन स्थल माउंट आबू है, करेक्ट आंसर रहेगा डी, ये है राजस्थान में। 146 दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी? तो ये जो दांडी मार्च है, सही आंसर रहेगा 12 मार्च 1930। 147 अंग्रेजों ने किस रियासत पर अधिकार नहीं किया? तो वो सही आंसर रहेगा डी, गोवा पर। गोवा पर जो है वो अंग्रेजों का अधिकार नहीं रहा है। क्यों नहीं रहा है? क्योंकि ये जो गोवा था इस पे पहले पुर्तगालियों का अधिकार रहा है। इसको जो है वो 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगालियों द्वारा आज़ाद किया गया है। मतलब उनसे जो है गोवा को 19 दिसंबर 1961 में आज़ाद करवाया गया था। तब जो है इसे भारत बाद में भारत के अंडर किया गया है। तो इसी कारण जो है इस क्वेश्चन को मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है, क्योंकि इनमें से एक अकेला गोवा ही था जिस पे जो है वो पुर्तगालियों का कब्जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो टेट में मैक्सिमम टाइम ये ट्रॉफियों वाले क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कि किस खेल से कौन सी ट्रॉफी संबंधित है। तो इस संतोष की अगर बात करूं मैं तो वो रहेगी फुटबॉल से। अब मैं आपको अन्य खेलों से संबंधित ट्रॉफियां या कप भी यहीं पे साथ में बता देती हूँ। सबसे पहले बात करते हैं गोल्फ की। तो ये संबंधित रहेगी, इससे संबंधित ट्रॉफियां रहेंगी Prince of Wales cup, Ryder cup और बाकर कप। तो तीन कप इससे संबंधित हैं मेन मेन, वो मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट रहेगा रोइंग, इससे संबंधित रहेगी वेलिंगटन ट्रॉफी। उसके बाद है पोलो, पोलो से संबंधित रहेगा एजरा कप। नेक्स्ट रहेगा वेट लिफ्टिंग, इससे संबंधित रहेगा वर्धमान। उसके बाद है लॉन टेनिस, इससे संबंधित रहेगा डेविस कप। बॉक्सिंग से संबंधित रहेगा किंग कप। क्रिकेट से बहुत सी ट्रॉफियां या कप संबंधित रहेंगे तो मैं उनके नाम बता देती हूँ। वो रहेंगे Deodhar trophy, Duleep trophy, Ashes trophy, C K Naidu trophy, Ranji trophy, Irani trophy. Hockey से संबंधित रहेंगे Beighton cup, Dhyan Chand cup, Rangaswamy cup, Aga Khan cup और इंदिरा गांधी गोल्ड कप।
फुटबॉल का एक आपको यहाँ पे पता चल चुका है कि संतोष ट्रॉफी से संबंधित है और जो इससे अन्य कप संबंधित हैं वो रहेंगे Rovers cup, maximum time Rovers cup भी पूछा जाता है, Durand cup, Subroto cup, Nehru gold cup और लास्ट में रहेगा बैडमिंटन, इससे संबंधित रहेगा नारंग कप और चड्ढा कप। 150 इंग्लैंड की मुद्रा क्या है? तो वो रहेगी पाउंड। 142 हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी शिला किस जिले में पड़ती है? सही आंसर बी किन्नौर में। 143 युआन किस देश की मुद्रा है? तो सही आंसर रहेगा बी चीन की। 144 यूरोपीय संघ का मुख्यालय स्थित है। सही आंसर सी बेल्जियम में। 145 भारत में वाणिज्यिक विमानन का जनक किसे कहा जाता है? जे आर डी टाटा को। 146 1971 ईस्वी में हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलने पर वो भारत का कौन सा राज्य बना था? तो भारत का अठारहवां राज्य। थोड़ा सा अब मैं आपको हिमाचल के बारे में पुराना बता देती हूँ। तो 15 अप्रैल 1948 को लंबी राजनीतिक लड़ाई के पश्चात 26 शिमला हिल स्टेट और चार पंजाबी पहाड़ी रियासतें, कुल 30 रियासतों के विलय से हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ है। इसे सबसे पहले केंद्र शासित मुख्य आयुक्त क्षेत्र, जिसे कि चीफ कमिश्नर प्रोविजन कहा जाता है, का दर्जा दिया गया था। एन सी मेहता प्रदेश के प्रथम मुख्य आयुक्त और ई बी मून प्रथम उप मुख्य आयुक्त बने थे। मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे, तो वो थे एन सी मेहता, और अगर उप मुख्य आयुक्त पूछा जाए तो वो रहेंगे ई पी मून। हिमाचल प्रदेश के गठन के इसमें इसमें चार जिले आते थे, वो रहेंगे चंबा, महासू, मंडी और सिरमौर। तो ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम भी आता है कि पुराने हिमाचल में कौन-कौन से आते थे और नए हिमाचल में कौन-कौन से आते थे। तो पुराने हिमाचल की अगर बात की जाए तो वहाँ पे आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, तो आपने याद रखना है एक आता था मंडी, एक आता था महासू, एक आता था चंबा और एक आता था सिरमौर। ठीक है, हिमाचल प्रदेश 1948 से लेकर 1951 तक मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा है और यहाँ पर तीन मुख्य आयुक्त बने हैं। पहले थे एन सी मेहता, उसके बाद हैं ई बी मून और लास्ट में बने थे भगवान सहाय। भारतीय संसद ने 1951 ईस्वी में ग श्रेणी के राज्यों का अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अंतर्गत सितंबर 1951 में हिमाचल प्रदेश को ग श्रेणी का राज्य बनाया गया। अब मुख्य आयुक्त के स्थान पर उपराज्यपाल नियुक्त किए गए। उसके बाद फर्स्ट मार्च 1952 को मेजर जनरल हिम्मत सिंह को हिमाचल प्रदेश का प्रथम उपराज्यपाल नियुक्त किया गया। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल कौन थे, तो वो रहेंगे मेजर जनरल हिम्मत सिंह।
और 24 मार्च 1952 को यशवंत सिंह परमार ने हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। तो ये ली थी 24 मार्च 1952 में। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि पहली बार जो है वो यशवंत सिंह परमार जी को कब हिमाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री चुना गया था या बनाया गया था, तो वो बने थे 24 मार्च 1952 में। फर्स्ट जुलाई 1954 ईस्वी को ग श्रेणी का राज्य बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में विलय होने के बाद पांचवा जिला बना है। जो एच पी एस एस सी का पेपर देते होंगे उसको सारा पता होगा कि कैसे कैसे जो है इस पूरे से जब भी हिमाचल का जो पुराना था सारा वो कैसे कैसे जो है तब तक इसे दर्जा नहीं मिला था 25 जनवरी 1971 तक, तब तक जो है क्या क्या कैसे कैसे इसमें सारे जिलों को ऐड किया गया है। तो साथ साथ में आप याद करते रहना जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ। अगर आपको लिख के वीडियो चाहिए होगी तो वैसे बताना, वैसे भी आपको मिल जाएगा। हिमाचल प्रदेश को फर्स्ट नवंबर 1956 ईस्वी को केंद्र शासित राज्य का दर्जा दिया गया था। फर्स्ट नवंबर 1956 से लेकर 25 जनवरी 1971 तक हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित राज्य ही रखा गया। तो ये फर्स्ट नवंबर 1956 से लेकर 25 जनवरी 1971 तक ये जो है वो केंद्र शासित राज्य ही रहा है। उसके बाद फर्स्ट मई 1960 को महासू जिले की चीनी तहसील को किन्नौर के नाम से हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बनाया गया। ठीक है, उसके बाद फर्स्ट नवंबर 1966 ईस्वी को पंजाब पुनर्गठन के पश्चात चार नए जिले कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति और शिमला, अम्बालागढ़ जिले का नालागढ़ क्षेत्र, होशियारपुर जिले की ऊना तहसील का कुछ क्षेत्र, गुरदासपुर जिले का डलहौजी और बकलोह क्षेत्र को हिमाचल प्रदेश में विलय किया गया। 1966 में, में हिमा शिमला को हिमाचल प्रदेश की राजधानी बनाया गया। उसके बाद 25 जनवरी 1971 ईस्वी को भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने गिरजा मैदान, जिसे कि रिज बोला जाता है, पर हिमाचल प्रदेश को देश का अठारहवां पूर्ण राज्य बनाने की घोषणा की गई। और श्री एस चक्रवर्ती को हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यपाल नियुक्त किया गया। ये भी क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है। उसके बाद फर्स्ट सितंबर 1972 को जिलों का पुनर्गठन किया गया। कांगड़ा जिले से हमीरपुर, ऊना जिले बनाए गए, जबकि शिमला और महासू जिलों को पुनर्गठित कर शिमला और सोलन जिले बनाए गए। इसके बाद प्रदेश में जिलों की संख्या 10 से बढ़कर 12 होगी, जो उसमें आपको पता है कि कौन-कौन से जिले अब आते हैं। तो शायद अब मैंने बोल के ही करा है, किसी को समझ आया या नहीं आया, पर मैंने पूरा बता दिया है। अगर लिख के चाहिए होगा तब भी बता देना, आपको लिख के मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 147, शक संवत का पहला महीना कौन सा है? तो करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए सी, चैत्र।
148 श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? सही आंसर ए सिमारो भंडार नायके। 149 इनमें से किस खिलाड़ी को 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार क्रिकेट में दिया गया? सही आंसर रहेगा बी रोहित शर्मा। 150 गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म कहाँ हुआ है? तो इनका जन्म स्थान जो रहेगा वो रहेगा पटना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। अगर आपको ये पूरी नॉलेज जो है, जो जो मैंने बोल के बताई, अगर ऐसे चाहिए होगी तब भी बता देना, मैं लिख के भी आपको किसी दिन अच्छे से बता दूंगी। धन्यवाद।